नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम जानेंगे कि कार का torque क्या होता है और उसका क्या इफेक्ट पड़ता है किसी गाड़ी पे। जब भी आप किसी कार को खरीदने जाते हैं या दो कार्स को कंपेयर करते हैं तो torque एक टर्म आता है जिसे कई लोग इग्नोर करते हैं आ, क्योंकि उन्हें लगता है कि इसका कोई इफेक्ट नहीं पड़ता, हालांकि इसका इफेक्ट पड़ता है। ठीक है, तो आ, कई सारे ऐसे डेली लाइफ scenarios होते हैं जहां पर torque, bhp, इंजन डिस्प्लेसमेंट ये बड़ा रोल प्ले करता है, तो इसलिए आपका ये टर्म्स जानना जरूरी है। इस वीडियो में मैं torque को कवर करता हूं। अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो मैं आपको बता दूं, इस चैनल पर car driving tutorials, car reviews, latest news updates और कार रिपेयर वीडियोस आते रहते हैं, तो आपका Subscribe करना और Bell Icon प्रेस करना बनता है। जरूर Subscribe करें और Bell Icon जरूर प्रेस करें। दोस्तों, इससे पहले कि मैं आपको कार के torque के बारे में बताऊं, मैं आप लोगों को एक कार के इंजन के क्रैंकशाफ्ट के बारे में बताना चाहता हूं। एक सिंपल नॉलेज देना चाहता हूं इसके बारे में, उसके बाद हम लोग जाएंगे torque के बारे में जानने के लिए। दोस्तों, क्रैंकशाफ्ट और फ्लाई व्हील जो होता है इंजन के पीछे वाले हिस्से में होता है। क्रैंकशाफ्ट ही रिस्पॉन्सिबल होता है आपकी कार को मूव करने में। ठीक है, इसके बिना कार मूव नहीं करेगी। ठीक है, एक सिंपल सी यहाँ पर बेसिक्स है। अब मैं आपको जब ट्रांसमिशन समझा रहा हूँ तो डीप में इसका मीनिंग समझाऊंगा कि ये क्या है, लेकिन मैं एक सिंपल सा आपको इन्फॉर्मेशन यहाँ देता हूँ। जैसे कि पिस्टन्स जो होते हैं वो पावर क्रिएट करते हैं। पिस्टन्स जो होते हैं इंजन के, जहां पर कंबशन हो रहा होता है, जहां पर फ्यूल बर्न हो रहा होता है, वहां पर पिस्टन्स ऊपर नीचे जाते हैं। तो वो पिस्टन्स के मूवमेंट की वजह से क्रैंकशाफ्ट घूमता है, ठीक है, और उसी वजह से आपके पहिए घूमते हैं। ठीक है, तो क्रैंकशाफ्ट ही रिस्पॉन्सिबल होता है आपकी गाड़ी को मूव करने में। ठीक है, ये जो ऊपर नीचे का जो ये मोशन पिस्टन्स का है उसे कन्वर्ट करता है rotational motion of the wheels, यानी कि व्हील के घूमने की शक्ति में इसे कन्वर्ट करता है। अब चलते हैं torque के बेसिक्स में। यहाँ पर मैंने दो एनिमेशन दिए हुए हैं, आप देख सकते हैं। एनिमेशन में आपको थोड़ा बहुत एक आइडिया हो गया होगा torque कितना इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो एक जनरल टर्म में आपको बता दूं, torque जो होता है वो होता है कि एक फोर्स जिससे कि गाड़ी आगे मूव करती है। ठीक है, इस तरीके से आप समझ सकते हैं इसको। ये स्पीड से रिलेटेड नहीं है। ये torque जो है, गाड़ियों का अगर torque देखिए, torque ज़्यादा होगा तो उसका स्पीड वहां पर कम होता है। ठीक है, ये कितना वो लोड ले सकता है और लोड लेने के साथ भी आगे बढ़ सकता है, वो torque का पावर होता है। ठीक है, मैं टेक्निकल टर्म्स में इसे समझाऊं तो मैं आपको बोल सकता हूं कि twisting force of crankshaft, यानी कि क्रैंकशाफ्ट के घूमने की शक्ति को जितना ज्यादा कर सके उसे torque कहते हैं। ठीक है, यानी कि क्रैंकशाफ्ट को मूव कर सकें। अभी क्या होता है कि आप जब एक्सेलरेटर दबा रहे होते हैं तो एक्सेलरेटर से कितना पावर बनता है कि आपके पहिए गड्ढे से या डिफ़िकल्ट से डिफ़िकल्ट, यानी कि यहाँ जैसे आप देख सकते हैं दीवार पे ये गाड़ी चढ़ रही है तो वहाँ पर एक्सेलरेट करने के बाद वो चढ़ जाए, वो कैसे चढ़ सकती है? अगर उसका हाई torque होगा तभी वो चढ़ सकती है, ठीक है। तो यहाँ पर बेसिक नॉलेज है। दूसरे एनिमेशन में आप देख सकते हैं जो ऊपर दिया गया है, वहाँ पर एक छोटी गाड़ी बड़ी गाड़ी को खींच रही है। क्यों? क्योंकि उसमें बहुत ज़्यादा torque है। तो लोड झेलने की भी शक्ति torque देती है। तो आपको थोड़ा आइडिया हो गया होगा कि torque क्यों इंपॉर्टेंट है। यानी कि आप जब डेली लाइफ में ज़्यादा लोड लेकर के ज़्यादा लोगों के साथ जा रहे हैं, पीछे बूट स्पेस भी आपने भर लिया है, पूरी सीट्स भर लिए हैं और उसके बाद गाड़ी को चला रहे हैं, तो अगर कम torque हो तो क्या समस्या आ सकती है, ठीक है। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आपको समझना है। अब मैं आपको कुछ एग्जांपल्स देके समझाता हूँ। तो देखिए बलेनो अल्फा पेट्रोल, ये सारे मैंने बेस्ट वेरिएंट्स लिए हैं हर कार के। कई लोग कंपेयर करते हैं इन कार्स को, रिसेंट टाइम्स में देखिए ये सेम प्राइस रेंज में है, इसलिए कई लोग Baleno Alpha petrol, Hyundai Elite i twenty, Honda Jazz और डिजायर 2017 को कंपेयर करते रहते हैं। तो उसमें आप देखिए कई लोग बोलते हैं कि हिल्स के लिए कौन से सही रहेगी, स्लोप के लिए कौन से सही रहेगी, um, ठीक है, स्टीप हिल के लिए कौन सी सही रहेगी। कई लोग के लिए इंपॉर्टेंट है, हमारे देश में कई सारे हिली एरियाज होते हैं जहाँ पर लोगों को चलाना पड़ता है। तो उस टाइम पे आप देखिए बलेनो अल्फा पेट्रोल की जो torque हाईएस्ट बेस्ट वेरिएंट में बता रहा हूँ वो है 150 न्यूटन मीटर की, यहाँ पर इसकी ये torque है। Hyundai Elite i20 की देखिए 132 न्यूटन मीटर की torque यहाँ पर दी गई है। होंडा जैज की 110 न्यूटन मीटर और डिजायर 2017 की 130 न्यूटन मीटर, ठीक है। तो जितना ज़्यादा torque होगा उतना ज़्यादा आप हिल्स पे आसानी से चला पाएंगे, आसानी से ओवरटेक कर पाएंगे, ठीक है। तो ये सारे एडवांटेजेस आपको होंगे। तो यहाँ पर आप जैसे देख सकते हैं मैंने दो और एग्जांपल दिए हैं, महिंद्रा बोलेरो जेड एल एक्स और टोयोटा फॉर्च्यूनर। ये दोनों आपको मैं बता दूं, ये दोनों एस यू वीज़ हैं, आप जाकर के देख सकते हैं। ये भी मैंने बेस्ट वेरिएंट्स के इनके torque लिखे हैं हुए हैं यहाँ पर। तो आप देखिए दोनों के torque एक नॉर्मल हैचबैक या सीडान, कॉम्पैक्ट सीडान से काफ़ी ज़्यादा बेहतर है। क्यों? क्योंकि इनमें सात सीट होते हैं तो सात लोगों का लोड लेकर के इनको चलना होता है, तो इसीलिए इनमें ज़्यादा torque की ज़रूरत पड़ती है। अगर ये स्टीप हिल पे जाएं तो इनको ज़्यादा torque चाहिए होता है आगे बढ़ने के लिए, तो इसीलिए हिल्स पर ज़्यादा torque वाली गाड़ी ज़्यादा अच्छी रहती है। उसी तरह टोयोटा फॉर्च्यूनर के आप देखें तो 245 न्यूटन मीटर की वहाँ पर torque दी गई है, मैक्सिमम torque. तो ये भी आपके किस, आपको एक चीज़ बता दूं कि ये भी आरपीएम पे भी डिपेंड करता है। आप आरपीएम आप बढ़ाएं और डैशबोर्ड पे आप देख सकते हैं कितना आरपीएम है, तो आप आरपीएम बढ़ाएं तो उस आरपीएम रेंज पर जो आपको torque दिया जा रहा है वो यहाँ पर दिया गया है। लेकिन एक torque और आरपीएम दो डिफरेंट चीज़ें हैं। यहाँ पर torque के हिसाब से मैंने आपको बताया है कि कौन सी गाड़ी बेहतर है, कौन सी गाड़ी बेहतर नहीं है, आप इस डेटा से समझ सकते हैं। क्विक पॉइंट्स मैं आपको देना चाहूँगा torque के बारे में। देखिए दोस्तों, जितनी ज़्यादा पावर होगी गाड़ी की, पावर एक अलग चीज़ है, bhp में दी जाती है वो चीज़, जितनी ज़्यादा पावर होगी उतना ज़्यादा जो है गाड़ी तेज़ भागेगी, ठीक है। रेस ट्रैक पर हायर पावर की बहुत ज़रूरत होती है, लेकिन ज़्यादा स्पीड पर torque कम हो जाता है, ठीक है, यानी कि torque आपको नहीं मिलता। आपको मैं बोलूं कि आप फिफ्थ गियर में आपको एक जो है एक स्टीप हिल आ गया, स्टीप स्लोप आ गया, उसको आपको तुरंत चढ़ना है, आपको लोअर गियर में नहीं शिफ्ट करना है, तो थोड़े देर के बाद क्या है आपका स्पीड गिरने लगेगा, है कि नहीं, क्योंकि ग्रेविटी का फोर्स जो है नीचे से वो आ रहा है, तो ग्रेविटी को झेलने की शक्ति torque में होती है, तो torque ही आपको ऊपर चढ़ाने में हेल्प करता है। लोअर गियर्स में इसीलिए हायर torque होता है। जब आपको आ, कुछ लोग बोलते हैं हिल स्टार्ट कैसे करें, हमारी गाड़ी पीछे जा रही है, मैं हमेशा क्यों बोलता हूं कि फर्स्ट गियर में फिर आ जाए। कई बार तो ऐसा होता है आप सेकंड गियर में हैं, आप चला रहे हैं, अचानक से स्टीप स्लोप आ गया और आपको क्या होता है स्पीड कम होने लगती है ऑटोमेटिकली। आप सेकंड गियर में फिर भी टेन से नीचे स्पीड जाने लगती है। क्यों? रीज़न सिंपल सा है, और हो सकता है इंजन बंद भी हो जाए, क्योंकि सिंपल सा रीज़न है torque जो है वहाँ पर आपको मिल नहीं रहा है, ठीक है। वो torque जो चाहिए गाड़ी को वो स्लोप पर चलाने के लिए वो नहीं मिल रहा है, तो इसीलिए आपका जो है आप लोअर गियर में शिफ्ट करें। जब भी आप स्लोप पर, जैसे ही स्लोप आया तो थोड़ा लोअर गियर में शिफ्ट करें, फिर आप देखेंगे कि नॉर्मल थोड़ी आवाज़ भी इंजन करेगा और वो चल पड़ेगा, ठीक है। इसके अलावा easy climb on hills, hills पे आसानी से आप जा सकते हैं अगर आपके torque ज़्यादा है तो, ठीक है, क्योंकि आप कहीं पर रोक के तो गाड़ी पीछे जाने में आप थोड़ा मुश्किल होता है। हालांकि बाकी कार्स में आप देखिए जिसमें torque कम है, हैचबैक जो छोटी कार्स होती हैं उनमें देखिए कि वहाँ पर torque अगर उस, उसमें कम होता है तो स्टीप स्टीप हिल्स पे क्या होता है, जैसे ही वो छोड़ेंगे उसके बाद फर्स्ट गियर में कितना भी एक्सेलरेट कर रहे हैं उनको थोड़ा टाइम लगता है वापस स्टार्ट होने में, हिल स्टार्ट करने में। तो ये क्यों होता है? torque वहाँ पर काफ़ी नहीं मिल रहा है, आरपीएम के हिसाब से देखा जाए तो उनको नहीं मिल पा रहा है, इसलिए वो नहीं चढ़ा पाते। तो अच्छी torque जो गाड़ी है वो आपको वहाँ पर मदद कर सकती है। उसके अलावा ओवरटेक आसानी से आप कर पाते हैं। अगर आपकी गाड़ी में ज़्यादा torque है तो आसानी से आगे मुड़ने की, आगे जाने की फोर्स जो है और ज़्यादा मिल जाती है, एक्सेलरेट आप आसानी से कर पाते हैं और उसके बाद आप ओवरटेक किसी को कर पाते हैं, तो आगे जाने की फोर्स बढ़ जाती है, ठीक है। फोर्स मैं बोल रहा हूँ, मैं स्पीड की बात नहीं कर रहा हूँ, फोर्स की बात कर रहा हूँ, समझ में आ रहा है? तो ये एक चीज़ है जो मैंने यहाँ पर torque के बारे में एक्सप्लेनेशन दिया। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा ज़रूर Subscribe करें और Bell Icon ज़रूर प्रेस करें। अगर कोई डाउट्स हैं प्लीज़ कमेंट सेक्शन में मुझे बताएं ताकि मैं आपके डाउट्स को क्लैरिफाई कर सकूं। ये पूरा नॉन टेक्निकल तरीके से मैंने आपको समझाने की कोशिश की, टेक्निकली जो फार्मूलाज वगैरह मैंने आपको नहीं दिए, लेकिन आपको वो भी जानना है तो वो भी मुझे बताएं। धन्यवाद दोस्तों ये वीडियो देखने के लिए, अगले वीडियो में मिलते हैं।